हेलो फ्रेंड्स स्वागत है अब सभी का मेरी नई वीडियो में आज मैं लेकर आई हूँ दाल के दुले की रेसिपी बहुत लोगी से दाल की दुलहन भी बोलते हैं और कई नामों से भी जानते हैं आप किस नाम से इसे जानते हैं मुझे कमेट में जरूर बताना तो यहां प कुछ है तो नहीं कंकर वगेरा अब दाल को साफ करने के पाद अची तरह से दोलेंगे दाल को अच्छी तरह से साफ कर लेना है आप देख सकते हैं पानी का कलर बिलकुल चेंज हो गया है तो यहां पर मैंने एक बार दाल को धोल लिया है एक बार और दोलूंगी डाल हमारी साफ हो चुकी है चलिए अब इसे बनाने के प्रासेस में चलते हैं अब एक कुकर में डाल को डाल देना है जो हमने साफ करी है अब इसमें पानी डाल देंगे जितना आप अपनी रेगलर डाल में पानी रखते हैं उससे इसमें ज्यादा ही रखना पानी क्योंकि अभी हम इसमें आटा डालने वाले हैं इस वज़े से दाल थोड़ी पतली रहनी चाहिए अब इसमें स्वात के अनुसार नमक डाल देना है हल्दी पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे सबी चीजों को मिक्स कर देंगे अची तरह से अब डाल में हमें दो सीटी लगा लेनी है यहाँ पर मैंने आटा पहले ही गूंद कर त्यार कर लिया था यह भही आटा है जिससे हम रोटिया बनाते हैं मैंने सिर्फ आटे को पानी डाल कर गुंदा है और इसमें अलग से कुछ भी नहीं डाला है आप चाहें तो इसमें हलका सा नमक डाल सकते हैं कई बार ऐसा होता है कि रोटिया बनाने के बाद आटा बच जाता है आप उससे भी इसको बना सकते हैं तो यहां पर मैंने फ्लोर को अच्छी तरह से साफ कर लिया है अब इसी पर मैं यहां पर बेलने वाली हूँ आप चाहें तो चकले का यूज भी कर सकते हैं लेकिन मैं यहां पर सर्फेस पर ही बेल रही हूँ तो लोई बना लेने के बाद इसमें सुखाटा लगा लेंगे अब इसकी एक रोटी बना कर तयार कर लिनी है रोटी का साइस थोड़ा बड़ा ही रखना क्योंकि जितनी बड़ी रोटी होगी एक बार में उतनी ही टिक्कियां आपकी कर जाएंगी तो यहाँ पर मैंने रोटी को बेल कर तयार कर लिया है अब आपको एक कटर की जुरुत होगी चाहे तो आप कटर भी ले सकते हैं या फिर आप इस तरह से कोई ग्लास ले सकते हैं जैसे मैंने लिया है ये देखिए अब इस तरह से हमें इस तरह से काट लेनी है आटे की टिक्किया इसी से हम दाल के दुले बनाएंगे जो रोटी मैंने बेली थी इसमें एक बार में चार टिक्किया ही कट पाई है बाकी कांटा हम इस तरह से लेंगे और इसको बाद में बेलेंगे तो यहां पर हमारी आटे की टिकी तैयार है दाल के दुले को शेब देने के लिए तो दिखे शेब देने के लिए आप इस तरह से पकड़ें और ऐसे करके दबा दें इसके 3 कोने बना लेने हैं 1-4 कोने वाला भी बनता है वो भी मैं आपको बना कर दिखांगे यह देखिए अब इस तरह से पकड़ेंगे दोनों तरफ से बराबर पकड़ना है और बीच में से बिल्कुल सेंटर में इस तरह से दबा दिना है तो इससे आपका चार वला बन जाएगा चार कोने का बन जाएगा आपको जैसा पसंदाए वैसा बना सकते हैं मैंने यहाँ पर तीन वाले बनाए थे दिन कौन के बनाए थे मैंने यह देखे, बहुत ही आसान है इसको बनाना, तो यहाँ पर मैंने बना कर सारे तयार कर लिये हैं, चलते हैं दाल को देख लेते हैं, गैस निकल चुकी है, तुकर पनी को खोल लेंगे, दाल को हमें बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, आप देख सकते हैं, यह किस तरह की है, थोड़ा सा चमचे से दबा दबा कर चला लेंगे, तो यह अपने आपी, इसके कंसंस्टेंसी सही हो जाएगी, अब जो हमने दुले बना कर रखे थे, उसे दाल में डाल देना है, जब आप इने दाल में डालें तो गैस का फ्लेम आन कर लें, आटा यहाँ पर कच्चा है, लेकिन फिर भी यह एक दूसरे से नहीं चिपकेंगे, यह सारे अलग-अलग ही बनेंगे, तो मैंने यहाँ पर जितने भी बनाये थे, सारे एक बार में ही दाल में डाल दिये हैं, तो यहाँ पर मैंने सारे डाल दिये हैं दूले दाल में, अब इने एक बार चमचे से चला बहुत ही अराम अराम से चलाना है क्योंकि आटा भी कच्चा है थोड़ी तिर के लिए इसको इसी तरह से ठख देंगे 5-7 मिनट तक अब इन्हें आप अराम से अच्छी तरह से चला सकते हैं तो यहाँ पर यह पक चुके हैं अब मैं इसे 1-2 मिनट के लिए और धक कर पका बिल्कुल अलग-अलग बने हैं कोई भी आपस में नहीं चिपका है एक भी अब इसे ठख कर एक से 2 मिनट तक और पकाना है उसके बाद गैस को बंद कर दें डाल पक गई है अब यहाँ पर तड़का लगा लेते हैं तो मैंने यहाँ पर एक तड़का पैन लिया है अब मैंने इसमें सरसो का तेल डाला है आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं उसे डाल सकते हैं तेल गर्म हो चुका है अब इसमें जीरा डाल देना है जीरा पक गया है अब इसमें सुखी लाल मिर्च डाल देनी है मैंने यहाँ पर दो सुखी लाल मिर्च डाली है दाल को थोड़ा तीखा करने के लिए अब मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डालूंगी यह तीखी वाली जाल मिर्च है इससे कलर भी आएगा और दाल भी थोड़ी तीखी हो जाएगी तो यहां मैंने आधा चमस डाला है अब इस कड़के को दाल के ऊपर डाल दिना है तो यहां पर हमारे बहुत इस्वादिस्ट से दाल के दुल्हे बनकर त्यार हो गए हैं आप भी इस रेसेपी को जरूर ट्राइ करें यह आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी खाने में आप इसे बनाएं और ट्राइ करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई